सोशल मीडिया पर कैसे दूपते हैं आज मैं बड़े इंकिशाफ करने लगी हूँ सीमा ने तमाम सीमाएं पार कर डाली बहादुरी का काम होता है जो हर एक बस की बात नहीं होती है ना उसको किसे ने सिखाया था ना उसके अंदर ये चीज थी मगर इस खबर के अंदर छुपी हुई गिनाओनी साजिश क्या है वो मैं आप लोगों के सामने रख दूँगी वो तो है ही सर सिरू से यह इस सिरू से आप ज़्यादा बढ़ गया कि पहले जितना साथ रह रहे हैं उतना ही ज़्यादा अच्छो थी भारत वाले समझ लो यह जो है ना हिंडू है बढ़णी के कश्मोर के या कंदकोर्ट के हिंडू है वो समझ लो यह जो लड़की है वापस करो अगर जो लड़की वापस नहीं हुआ तो यह माल जो है मंदरों में चलेगा ठीक है भाई टिक टॉक, यूट्यूब और फेस्बुक के जरीए पहले बेरुने मुल्ग ले जाने के सुहाने खौब दिखाये जाते हैं या फिर एडवेंचर का चैलेंज दिया जाता है जो हकीकतन एक डौना खौब साबित होता है पाकिस्तान फैंक भी दिया जाता है तो पाकिस्तानी उसका क्या हाल करेंगे अब इस तरह ये सिलसला चलतार है जिसको हम कहेंगे गेम भाई यह बोलूगी कि वो खुश्याना तो मुझे नहीं रहादा कि किसी को कुछ भी कंसर्न होना चाहिए कि भई वो कैसे आई क्यूं आई अच्छे बात उनकी है कि उनका अपने भगवान पे बहुत अच्छा पका की डव सोशल मीडिया पर कहले की जो खेल है यह धडलने से जारी है मेरा इश्क है वो मुझे प्यार है उससे मैं पकड़ी भी जाती ना तो मुझे दुख ना होता कि मैं मैंने कोशिश ना करी मैंने कोशिश ही ना करी सचिन के पास जाने की काश मैं कोशिश करती मैंने कोशिश करी और काम्याब हो नमस्कार दोस्तो जैहिन जैसरी राम तो भाई हो सीमा हैदर के भाई का दूसरा वीडियो आ चुका है जिसमें बो सीमा के बारे में गंदी गंदी बात कर रहा है पेलने और पिलवाने की बात कर रहा है एक बहन का भाई का रिस्ता बहुत प्यारा रिस्ता होता है बहन भाई को कलाई पर राकी बांती है हमेसा सुरच्चा की बादा करता है भाई कि मैं बहन आपकी सुरच्चा में हमेसा ततपर रहूंगा खड़ा रहूंगा मगर भाईो ये कैसा भाई है जो अपनी बहन के बारे में गंदी गंदी बाते कर रहा है और भारत को साती सात में गाली दे रहा है और भाईो इस वीडियो पर पठान भाई ने भी रेक्ट किया है और सीमा के भाई को इस तरीके से रेला है कि आप भी बोलोगे मज़ा आया तो चलिए दोस्तो वीडिये बड़ी इंट्रेस्टिंग है तो वीडिये के अनंद लेते हैं तुम मेरा हाथ तो पकड़ो मुश्यद मैं साबित करूँगी हर कोई छोड़ के नहीं चाता तुम इनका सामान तो पकड़ो मलेरिया के मच्चर ये साबित कर देगी कि ये एक वक्त में पचास केलो दूट और एक साल में दरदन बच्चे पेदा करेगी यार जब तक ये खरामखोर सोशल मेडिया पर मेरे नदरों के सामने आती रहेगी न तो मैं इसकी बजाता हूंगा इस वज़ा से नहीं कि ये इंडिया चली गई इस वज़ा से कि इन्होंने में हमारे पाकिस्तान का नाम बदनाम कर दिया हाँ पाकिस्तान को भी चौड़ उनाने मतलब हिंदों जानकर लोगों को ये बताए मने हिंदु पर बहुत ज्म हो रहे है तुक। खरामखोर ये जूट क्यों पहला है ओ, खरामखोर, इंडिया के नीज़ वाले खरामखोर तो हमारे वैसे भी दुश्मन है, वो तो ऐसी नीज़ चाते है कि हम पाकिस्तान के बारे में बॉंक है, बके, और तुमने वहाँ मेडिया के सामने के दिया कि मतलब वहाँ पर गेर मुसलिमों के साथ जलुम हो रहा है, उ कोई बोल रहा था जनरल है, कोई बोल रहा था करनल है, कोई बोल रहा था हवलदार है, भाई, यह बंदा तो ऐसा लग रहा है, जो समंदर किनारे, इस बंदे की शेकल ऐसी है, जो समंदर किनारे, वो प्यार वारे लोकिट नहीं सेल करता है, जैसे दिल बना होता है, उसके दो तस्वीरे होती है या ब्रेसलेट वगेरा जो समंदर किनारे जो समान एक छोटी सी टोक्री में लेकर जो यह बंदे की इसको मैंने किसी देश में देखा है समंदर के किनारे कुछ तो बेच रहा था यह भी याद नहीं आ रहा है कि बुटे बेच रहा था पानी पूरी बेच रहा था या फिर यह लॉकिट बेच रहा था मक्सद मेरा यह नहीं है कि पानी पूरी लॉकिट बेचना बुरी बात है मक्सद यह कि लोग बोले थे यह तो आर्मी में है यह तो बेहने का ठका शकल से कुछ और ही लग रहा है इसका माता देखिए ऐसा लग रहा है मेरे दो साल एक शूस थे मेरे पर मैंने दो साल उसको यूस किये मैं वाक करता था उसमें तो उसकी जो नीचे शूस का नीचे जो एड़ी का ही साथ है वो गिस गया था और इसका माता मेरे उस शूस की तरह लग रहा है और इसके बाल ऐसे लग रहे है तेका लोग स्प्रे लगाते हैं बालों में नाने के बाद कोई जेल लगाता है कोई क्रीम लगाता है इसके बाल ऐसे लग रहे हैं किसी बड़े गायने यह बैंसने चाटा होगा यह अपने बाल ना गायन से चटवा कर खड़े करता है इतनी गंदी जुबान यूज कर रहा है यह अपनी बैन के लिए कि वाई हमें यूज हमें शरम आती है कि इसका सामान दो पकड़ो और यह सच इन पर हरा है रोज एक एक नाम रखता है कभी मलारिया का पंचल बोल रहा है उसको तो कभी कच्वे का सुकाम बोल रहा है उसको बड़ा हरामी है यह दोस्तों कमेंट यह जरूर देखेगा क्योंकि यह वीडियो इसने खुद मुझे बेजी है तो यह बड़ा रामी बंदा भी है बड़ा पनी बंदा भी है तो कमेंट में इसके लिए एक एक शबत जरूर लिखना यह जरूर पढ़ेगा हो सकता है आपको रिप्लाई भी मिल जाए इसका चाहे भारत हो चाहे पाकिस्तान हो चाहे दुनिया हो सबी अभी सीमा हैदर की बात कर रहे है सीमा हैदर एक तरीके से फैमस हो गई है चाहे यूटूब हो फेस्वोक हो इस्टाग्राम हो निउस चैनल हो सीमा हैदर की बात की जा रही है यही बात दोस्तो सीमा हैदर के भाई को पसंद नहीं आ रही है सीमा भाई हैदर का भाई इतना बेवकूफ है इतना गदा है इतना मूर्ख है उसके बुद्धी में इतना गोवर भरा है कि अपनी भेहन को सगी भेहन को गालियां दे रहा है गंदी गंदी बाते कर रहा है दोस्तो हमारे यहां पर जो भाई होता है वो वहन की सुरच्चा के लिए होता है वहन को कितना मान और समान देता है मगर दोस्तो यह कैसा भाई है जो अपनी वहन के बारे में इतनी गटिया इतनी गंदी बातें कर रहा है यह सिर्फ पागिस्तानी में ऐसा हो सकता है पागिस्तान के अंदर ऐसे भाई मिल सकते हैं दोस्तों तभी तो पागिस्तान की लड़कियां भारत के लड़कों से इंप्रेस हो रही हैं भारत के लड़कों पे मर रही हैं भारत के लड़कों के लिए अपनी जानवीद देने के लिए तयार हो गई हैं इसका एक्जामपल है सीमा सीमा एक ऐसी लड़की है जिसने अपना प्यार को चुना भारत को चुना और भारत में उसे पता है कि कितनी ज्यादा एज़त मिलती है लड़कियों को लड़कियों को भारत में एक लच्वी माना जाता है जो औरत होती है घर की उसकी सभी बात मानी जाती है कहीं ना कहीं सीमा को यह पता चल गया था उसे रहकर उसके उपर जो जुलम हो रहे थे पागिस्तान के अंदर उसे पता था अगर पागिस्तान में रहोंगी तो प्यारों की जूती रहोंगी और जब मैं भारत में जाओंगी तो लच्मी की तरह पूजी जाओंगी त अबीद करते हैं दुस्तों आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और आपके क्या ओपीनियान है इस वीडियो के बारे में आपके क्या बेचा रहे हैं कमेंट सक्षिन हो लेकिन न टॉपिक के साथ मैं तब तक के लिए मुझे दीजिये इजाज़त राम राम दी